हेलो एवरीवन और आपका स्वागत है इस चैनल के ऊपर। आज हम technical analysis परफॉर्म करेंगे ONGC के चार्ट के ऊपर। और जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं, एक बहुत ही अच्छा चार्ट पैटर्न बनता हुआ आ रहा है ONGC के इस प्राइस चार्ट पर। हम प्राइस एक्शन को समझेंगे, साथ ही में कुछ फंडामेंटल्स को भी देखेंगे ONGC के इस स्टॉक के बारे में। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को और बेल आइकन को एनेबल करना ना भूले, सो that जो भी अपडेट्स हम पोस्ट करते हैं stock market से रिलेटेड इस चैनल के ऊपर वो आप तक तुरंत पहुंच जाए। और साथ ही में फ्रेंड्स, बाकी भी जो वीडियोस है जहां पर हमने बाकी तमाम स्टॉक्स के बारे में एनालिसिस किया है, हमने वोडाफोन आइडिया के बारे में बात की है कुछ दिन पहले, हैप्पीएस्ट माइंड्स के आईपीओ को हम रेगुलरली ट्रैक कर रहे हैं, सारे वीडियोस जो है वो अवेलेबल है इसी प्लेलिस्ट में, आप उन सारे वीडियोस को भी एक बार ज़रूर देखिए। तो शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। आज हम जानेंगे कि आपका एंट्री पॉइंट, एग्जिट पॉइंट और आपका टारगेट किस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं ONGC के एक स्टॉक में। आज बहुत ही अच्छी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है चार्ट के ऊपर, तो हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस लाइंस को यहां पर ड्रॉ करेंगे चार्ट के ऊपर और वहां से मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे आप एक सटीक एंट्री पा सकते हैं ONGC के इस स्टॉक में। हम प्राइस एक्शन के टूल से ये सारी लेवल्स को आइडेंटिफाई करेंगे। तो आइए चलते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं कुछ फंडामेंटल्स जो है ONGC के बारे में। तो यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं ONGC एक लार्ज कैप स्टॉक है और करीबन 90,000 से भी ऊपर का, 90,000 करोड़ से भी ऊपर का मार्केट शेयर है इस स्टॉक का। मैं मार्कर की हेल्प से आपको एक्सप्लेन करता हूं। तो यहां पर आप देखिए मार्केट कैप जो है ये बहुत ही ज़्यादा है as compare to other PSUs। और यहाँ पर अगर आप और एक चीज़ नोटिस करते हैं तो आप देखिए प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो जो है वो काफ़ी कम नज़र आ रहा है। तो प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो अगर 8 का है, इसका मतलब क्या हो जाता है कि एट रुपीस के प्राइस पर आपको एक रुपीस की अर्निंग हो सकती है, मतलब आठ रुपए देने पर आपको एक रुपए का मुनाफा हो सकता है। ये इसका एक सिंपल लेमैन्स लैंग्वेज में अगर मैं आप, आपको एक्सप्लेन करूं तो पीई रेशियो का मतलब ये हो जाता है। और साथ ही में अगर आप यहां पर देखते हैं तो इसका मार्केट पीई जो है, मतलब सेक्टर पीई जो है, जो बाकी इसके पीयर्स है उनका अगर कॉम्बिनेशन ले तो उसका पीई जो है वो 24 के आसपास है। इससे आपको पता चल रहा है कि ONGC का ये जो स्टॉक है पीई रेशियो की जहां तक बात है काफ़ी चीप वैल्यूएशंस में आपको यहां पर मिल रहा है। इसका रीज़न एक ये भी है कि जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं पिछले एक साल में जो है करीबन माइनस थर्टी फोर परसेंट का यहाँ पर स्टॉक में गिरावट हुई है। ये भी एक रीज़न है क्योंकि प्राइस अगर गिरता है तो ऑब्वियसली पीई रेशियो भी उसी के साथ में ज़रूर गिरेगा, क्योंकि उसका डायरेक्ट रिलेशन प्राइस के साथ में ही है वहाँ पर। तो ये भी एक रीज़न हो सकता है कि पीई रेशियो जो है वो आपको कम दिखाई दे रहा है, क्योंकि पिछले एक साल में इतना अच्छा मूवमेंट नहीं रहा है ONGC के स्टॉक के ऊपर। लेकिन हम यहाँ पर एक trading अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई करेंगे। तो चलते हैं चार्ट के ऊपर और यहाँ पर trading अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई करते हैं। तो हम यहाँ पर है ONGC के इस चार्ट के ऊपर और फ्रेंड जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे पहले मैं ये जो मार्किंग्स है इसको डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो कुछ की लेवल्स को हम सबसे पहले यहाँ पर आइडेंटिफाई करेंगे। हम ट्रेंड लाइंस की हेल्प से वो की लेवल्स जो है उसको आइडेंटिफाई करते हैं। तो यहाँ पर मैं ट्रेंड लाइन निकालता हूँ। आप देखिए ये जो पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन मैं निकाल रहा हूँ, ये ट्रेंड लाइन जो है इस ट्रेंड लाइन पर देखिए प्राइस सपोर्ट लेता हुआ दिख रहा है। सपोर्ट ले रहा है मतलब प्राइस उसके नीचे नहीं जा पा रहा है, वहां पर प्राइस उस सपोर्ट लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है। यहां पर कहां कहां पर प्राइस सपोर्ट ले रहा है अगर वो हम मार्क करके देखें तो आप देखिए प्राइस ने यहां पर सपोर्ट लिया है, प्राइस ने फिर से यहां पर सपोर्ट लिया है, फिर से यहां पर एक सपोर्ट एस्टेब्लिश हुआ है और एज ऑन करंट प्राइस आप देख सकते हैं कि प्राइस एग्जैक्टली क्लोज है उस सपोर्ट लाइन के। तो ये जो सपोर्ट लाइन है यहां से अगर एक बाउंस मिलता है तो आप trading के ज़रिए एक अच्छा मुनाफा इस स्टॉक में कमा सकते हैं। तो हम यहाँ पर साथ ही में एक रेजिस्टेंस की की लेवल भी आइडेंटिफाई करेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए ये जो पर्टिकुलर लेवल है, ये लेवल जो है ये आपको रेजिस्टेंस का काम आ, मतलब प्राइस के लिए रेजिस्टेंस का काम कर रही है ये पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन। इसके ऊपर प्राइस नहीं जा पाया है, उसको भी हम मार्क करेंगे। आप देखिए प्राइस ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया है, मतलब इसके ऊपर प्राइस नहीं जा पाया है। साथ ही में प्राइस ने यहाँ पर और फिर से यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया है, इसके ऊपर प्राइस नहीं जा पाया है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये एक चैनल का फॉर्मेशन हो रहा है चार्ट के ऊपर, और ये चैनल में तीन से चार बार रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट किया गया है और तीन से चार बार सपोर्ट को भी रिस्पेक्ट किया गया है। तो ये एक इंटरेस्टिंग चार्ट पैटर्न है। और साथ ही में आप और एक चीज़ अगर यहाँ नोटिस करते हैं तो ये जो सपोर्ट लाइन है नीचे वाली, ये जो पोर्शन है चार्ट का, यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर अर्लियर रेजिस्टेंस भी एग्जिस्ट कर रहा है। रेजिस्टेंस यानी आप देखिए जब प्राइस इस डायरेक्शन में मूव हो रहा था वहां पर वहां पर एक रेजिस्टेंस प्राइस ने फेस किया है, मतलब इसके ऊपर प्राइस नहीं जा पाया है, वहां से प्राइस को नीचे ढकेला गया, वहां से फिर से एक बार प्राइस ने कोशिश की और एक साइडवेज मूवमेंट यहाँ पर हुआ। आप देखिए ये जो ब्लॉक है यहाँ पर एक साइडवेज मूवमेंट होता है और वो उसी लाइन के साथ होता है जो कि आज सपोर्ट का काम कर रही है। तो आपको इससे ये इंपॉर्टेंस भी पता चलता है कि ये जो लेवल है, ये जो सपोर्ट लाइन है, ये कितना क्रूशल रोल प्ले कर रही है चार्ट के ऊपर। उसके बाद में यहाँ पर एक ब्रेकआउट होता है, लेकिन ब्रेकआउट के बाद जैसे आप देख सकते हैं फिर से इस लेवल के ऊपर प्राइस अभी तक नहीं जा पाया है और अभी ये जो चैनल है, ये चैनल के अंदर प्राइस ट्रेड कर रहा है। तो आपको यहाँ पर क्या रणनीति अपनानी है? सिंपल है फ्रेंड्स, हम चार्ट के ऊपर ज़्यादा इंडिकेटर्स या ज़्यादा कुछ भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं करते हैं, सिर्फ सपोर्ट और resistance, demand and supply zones को आइडेंटिफाई करते हैं और उसके चलते हुए हम डिसीजंस लेते हैं। तो यहाँ पर आने वाले trading सेशंस में अगर आपको इस लेवल से एक कंफर्मेशन मिलता है, यहाँ पर इस लेवल पे अगर आपको कंफर्मेशन मिलता है और आपको एक ग्रीन कैंडल अगर यहाँ पर नजर आती है, एक सस्टेनेबल बाउंस नजर आता है इस पर्टिकुलर सपोर्ट लाइन से, अगर आपको लग रहा है कि एक eminent chart, eminent bullish candlestick formation अगर यहाँ पर हो रही है, तो आपको करंट प्राइस पे इस स्टॉक में एंट्री ले लेनी चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि ऑलरेडी सपोर्ट जो है वो एस्टेब्लिश्ड है, हमें उसको कंफर्म करने के लिए और रुकने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक चीज़ के लिए आपको थोड़ा रुकने की ज़रूरत है, जब आपको यहाँ पर एक ग्रीन सिग्नल मिलता है, मतलब प्राइस थोड़ा आपको लग रहा है कि मोमेंटम गेन कर रहा है और प्राइस ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, तो आपको झट से इसके अंदर एक अपनी स्विंग ट्रेडिंग पोजीशन या फिर एक पोजिशनल ट्रेडिंग पोजीशन बना लेनी चाहिए और यहाँ पर एंटर आपने कर लेना चाहिए। टारगेट की अगर हम बात करते हैं तो ये जो ट्रेंड लाइन है जो कि 85 के आसपास है, वो ट्रेंड लाइन पे आप आपका टारगेट रख सकते हैं, वो आपका टारगेट नंबर वन रहेगा। तो अगर हम ये जो टारगेट और ये जो एंट्री प्राइस है इसके बीच की विड्थ जो है उसको कैलकुलेट करें तो हमें पता चलेगा कि कितना परसेंट का गेन यहाँ पर हो सकता है। तो अगर आप यहाँ पर एंटर करते हैं और ये अगर आपका टारगेट है करीबन 80 टू 85 के बीच में, तो 9.7 परसेंट का यहाँ पर मुनाफा होता हुआ नज़र आ रहा है। मतलब 9 पॉइंट, मतलब पकड़ लीजिए 10 परसेंट की पॉसिबिलिटी यहाँ पर है ONGC के स्टॉक में और 10 परसेंट का ट्रेडिंग प्रॉफिट यहाँ पर हो सकता है अगर हम इस रणनीति को यूज़ करें तो। स्टॉप लॉस भी आपको साथ ही में इतना ही इंपॉर्टेंस उसको भी देना है। तो स्टॉप लॉस आप ये जो पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन है, ये जो नीचे वाला ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन को आप एज अ स्टॉप लॉस का इंडिकेटर यूज कर सकते हैं। देखिए ये जो ट्रेंड लाइन है, अगर इसके नीचे कंसिडरेबल, कंसिडरेबली नीचे अगर प्राइस आता है तो वहां पर आपके स्टॉप लॉस को ट्रिगर आपको करवाना है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को ध्यान में रखना है। अगर 10% का प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है तो 4 से 5% तक ही आप अफोर्ड कर सकते हैं आपके स्टॉप लॉस को रखना, मतलब माइनस फोर या माइनस फाइव परसेंट ही, अ, तक ही आप आपके स्टॉप लॉस को रखें, उससे ज़्यादा नीचे ना रखें, नहीं तो फिर ये ट्रेड लेने का कोई, कोई भी मतलब नहीं रहेगा। अगर आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, अ, फेवरेबल नहीं है तो फिर trading में आपको लॉसेज हेवीली होते जाएंगे और इन द लॉन्ग टर्म वो बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। इसलिए आप ये जो प्राइस लेवल है, जो एंट्री करंट प्राइस से आप माइनस फोर परसेंट या माइनस फाइव परसेंट पकड़ के नीचे की तरफ स्टॉप लॉस रख सकते हैं। ये बहुत ही आइडियल सिचुएशन नज़र आ रही है जहां पर कि एक trading का मुनाफा यूजुअली देखा जाता है। एक चैनल का फॉर्मेशन हो रहा है और बहुत ही सिंपल प्राइस एक्शन है। इसको समझने के लिए आपको बहुत ज़्यादा technical analysis भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है और जितना सिंपल चार्ट रहता है मुनाफा उतना ही ज़्यादा होता है स्टॉक मार्केट्स में। अगर आप चीज़ों को कॉम्प्लेक्स करने जाते हैं तो फिर कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है और आप कंफ्यूज हो जाते हैं और साथ ही में लॉसेस भी उसके साथ ही बढ़ने लगते हैं। तो ये एक सिंपल चार्ट सजेशन हमारे तरफ से है। हम इसको ट्रैक करते रहेंगे, ONGC को ट्रैक करते रहेंगे और आपके सामने फिर से वीडियोस के थ्रू प्रेजेंट करते रहेंगे जो भी अपॉर्चुनिटीज़ इसमें फिर से नज़र आ रही है। सो, अगर आपको ये विश्लेषण पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, सब्सक्राइब तो आपको करना ही है, जल्दी से बेल आइकन को भी एनेबल कर दीजिए सो that ऐसे जो भी चार्ट पैटर्न्स और रिकमेंडेड स्टॉक्स जो है वो आपसे छूटे ना और उसका रिकमेंडेशन, उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपको तुरंत ही मिल जाए। साथ ही में शेयर ज़रूर करिएगा वीडियो को सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको कुछ डाउट होगा या फिर कोई दूसरा स्टॉक सजेशन आप करना चाहते हैं जिसके ऊपर हम वीडियो ज़रूर बनाएंगे और साथ ही में आपके क्वेश्चन जो होंगे उसका भी आंसर हम तुरंत ज़रूर देंगे कमेंट बॉक्स में। So thank you for watching the video till the end and we will be back again. Thank you.